हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। चलिए इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे nursery class ki worksheet number 87, जो कि 1 दिसंबर 2021 की वर्कशीट है। और बच्चों, सबसे पहले आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे, यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे और nursery class के सामने आप अपना सेक्शन ए, बी या सी जो भी है वो लिखेंगे। तो चलिए इस वर्कशीट को हम शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। पहला प्रश्न है, आइए आज हम कुछ चित्र देखें और उन्हें गिनने की कोशिश करें। तो देखिए, पहले चित्र में हमें एक तितली दिखा रखी है। तितली कितनी है? एक। दूसरे चित्र में एक टोपी है। तीसरे चित्र में एक नाव है और चौथे, चौथे चित्र में हम देख रहे हैं कि एक सूरज बनाया हुआ है। तो सभी चित्रों में एक एक चीज़ें दिखा रखी हैं, ठीक है। और इस तरीके से हम बनाते हैं एक। अगले प्रश्न में हमें कह रखा है कि आइए नीचे दिए गए चित्रों में से किसी एक चित्र में रंग भरिए। तो बच्चों, यहाँ पे दो चित्र दिखा रखे हैं, आप किस जिसमें चाहें उसमें आप रंग भर सकते हैं, या तो इसमें रंग भरेंगे या फिर इसमें रंग भरेंगे, ठीक है। और जो चाहें वो रंग आप भर सकते हैं। तीसरा प्रश्न है कि चलिए अब हम एक की पहचान करें और उसकी बनावट करें। तो एक कैसे बनाएंगे? सीधी एक ऐसी लाइन खींचेंगे, ठीक है। कैसे? एक ऐसी लाइन खींचेंगे और एक बन जाएगा। चौथा प्रश्न है कि अब अपने माता-पिता की सहायता से पाउडर या फिर रेत पर अपनी उंगली से एक लिखने का अभ्यास करें। देखिए मैंने ऐसे किया। तो आप क्या कर सकते हैं, मान लो आपकी मम्मी आटा गूंथने जा रही हैं और प्लेट में या थाली में आटा रखा हुआ है, तो आप इस तरीके से हाथ को वहाँ पे आटे के अंदर घुमाएंगे तो एक बन जाएगा, ठीक है। तो आप इस तरीके से एक बना लेंगे। और पांचवा प्रश्न है कि अब नीचे दिए गए चित्रों को गिनकर क्रियॉन्स की सहायता से एक पर ट्रेसिंग कीजिए। तो यहाँ पे हमें गाय दिखा रखी है और कितनी गाय है ये? एक। यहाँ पे एक हमें घंटी दिखा रखी है और ये भी एक है। और यहाँ पे एक गुड़िया दिखाई हुई है और ये भी एक है, ठीक है बच्चों। अब आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव है कि घर के कार्यों के दौरान बच्चे को नंबर एक की पहचान कराई जा सकती है, जैसे कि एक पेंसिल लाकर देना, कटोरी में एक चम्मच रख दो इत्यादि। तो बच्चों, ये थी आज की हमारी वर्कशीट एंड I hope आप सभी को ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.